वरोदरा शहजिला के साथ गुजरत भर में अब सूरज दियोता का पारा बढ़ते हुए तीखी और तेज तिलमिलाती गर्मी महसूस हो रही है जहाब बढ़ रही वैसे ये तेज गर्मी ने कही न कही रोग बिमारियों का भी पारा बढ़ाया है वरोगरा के कारेले बाविसित चेपी रोग हॉस्पिटल में फिलहाल पानी जन्य रोग बिमारी जैसे की पिलाई उल्टी दस्त और टाइफोर जैसे पीडित दर्दियों की तालत में बढ़ावा होते हुए ओपीडी फुल नजर आ रही है बढ़ रही तेज गर्मी ने रोग बिमारियों का भी मानो पारा बढ़ा दिया हो वैसे प्राइविट से लेकर सरकारी हॉस्पिटल में इन दिनों दर्दियों की भारी भीड का नजारा दिखने को मिल रहा है बढ़ रही तेज गर्मी एक और अपना प्रकोप बढ़साते हुए तेज तीखी तिलमिलाटी और बरदाश बाहर गर्मी को पैदा कर रही है ऐसे में तेज गर्मी के दिनों के बीच रोग बीमारिया भी बढ़ते हुए लोगों का जीना बेहाल बना है शयके कारेली बागसित चेपी रोग हॉस्पिटल में पाने जन्य रोग बीमारी फैलते हुए इन दिनों OPD काफी हाउस फुल नजर आ रही है जैसे बाथ है कि गर्मी से निजाद पाने के लिए हर कोई cold drink यानी की गन्य का रस से लेकर बर्फ की गोला और आदी soft drink की प्रती बढ़ा है ऐसे में कही न कही बर्फ के गोला से लेकर घं़ करया रस्मे इस्तमाल किया चाथा बर्फ केंपाने के चलते बन रहा है वो भी एक चिंता का विशय बना है जो ये ठंडा पीना याने की cold drink सहित ठंडे soft drink को पीने के कारण अक्सर पाने जन्य रोग बिमारी से लोग पीडित हो रहे है दॉक्टर ध्वरा भी इस संदर में बढ़ रही तेज गर्मी के बीच लोगों को साउधानी बरतने के लिए सलासूचन दिये जा रहे है एक और तेज गर्मी तो दूसरी और शोहर में गंभी रोग बिमारी फैलने के साथ हर एक जगा आम रस से लेकर गनने का रस और बर्फ की बोला चाच लसी सहित के नीमू पाने सहित के श्टॉल नजर आ रहे है इसमें इस्तमाल किया जाता बर्फ दूशिक पानी या तो फिर रोग बिमारी से पीडित पानी होने के कारण लोग इसका सीधा ही इस्तमाल और सेवन कर रहे है और नतीजा पानी जन्य रोग बीमारी से पेजित होने की करण होस्पिटल भी फुल लजर आ रहे हैं जिसको ध्यान में रखते हुए आज कारेली बाकसित चेपी रोग होस्पिटल के डॉक्टर द्वारा लोगों को साउधानी बरतनी के लिए सादा सुचन दिये गए थे बरफ ना गोडा छे के अबीची बती ठंडा फिना चे कैरी नो रस आ बदू जे वेचातू होई छे एमा जे बरफ के पानी नो उपियोग थतो होए तो ए पानी क्लोरीनेटेड होतू नती गणा बदा केस मा अने ए अस्वच पानी पीवाना लिदे गणा बदा रोगों जोवा मरता होई छे आ सीजन मा एक एसो ना प्रमाण मा वदारों जोवा मरता होई छे अपड़े त्या हाल जे पचास बेड़नीक एपेसिटी सामें 40-40 पेशन एडमिट छे ओपेडी मा रोज 100-100 पेशन आपड़े त्या रोज रिपोर्ट थता होई छे जे पाईकी 25-30 प कमडाना जोवा मरता होई छे जे साधारन करता आ सीजन मा हम्मेशा वदारे ट्रेंड प्रमाणे जोवा मरता होई छे शावचे तिमा हूँ एक खास कैसके हाल लगननी सीजन चाले छे तो लगननमा पन जे आउ केरी नो रस के छास आवी वस्तुवा जे 100-30 होई एमा जे पा पोईजनिंग नो आ सीजन मा एक चांस रेतो होई छे करन के लोको वासुई खोरा बनाई राखे ने पचिए खाये लेना दी फूड पोईजनिंग ना केसो थता होई तो आउ बने त्यां सुधी खावानों टाड़ू जोई बाहर नो जे छुटक जे लारी गल्ला पर जे व मच्छर तो हजू उत्पत्ती ने वार छे अगव थी या थोड़ा दाबा पर कोई डबला डूबली पड़या होई ने एमा पाणी बरावानी शक्यता होई तो एमा पची पाचर थी मच्छर उत्पन थता हो एटले ए सफाई कराई ने निकाल कराई लेवा जोई या पेशन्ट जे ठीकी पेशन्ट जे जागने इले क्रिटिकालिटी एवा तोई पेशन्ट भराचे ना अपड़े त्याना जे पेशन्ट आवए जे छेला पांच वरस में सदबागी एकपण मरण थयू नदी बदा पेशन्ट लगबग हैपी थाई नहीं जाये चे आपड़